Hello everyone, welcome to the exam time. तो भाइयों, सबसे पहले आप लोगों को हैप्पी दीपावली। और इस दिवाली के अवसर पे एनटीए वालों की तरफ से आप लोगों को एक छोटा सा प्यारा सा गिफ्ट तो यार मिल गया होगा, पता चल ही गया होगा कि एनटीए वालों ने आंसर की रिलीज़ कर दिया। हाँ, भले ही लेट किया लेकिन कर दिया आंसर की रिलीज़। अब ये बातें आप लोगों को पता है कि आंसर की रिलीज़ हो गई है, कैसे चेक करना है, कहाँ से जाके चेक करना है। लेकिन एक कॉमन डाउट जो मैक्सिमम स्टूडेंट्स को फेस करने को मिल रही है, खासकर बीकॉम वाले स्टूडेंट को दिक्कतें आ रही हैं, यार हम तो लॉगिन कर रहे हैं लेकिन जब आंसर की वाले सेक्शन में जाते हैं तो वहाँ हमारा ओ एम आर सीट खुल कर आ जाता है, हमें प्रॉपरली आंसर की देखने को ही नहीं मिलती है। तो मैं ये डाउट कॉमन तुम्हारा जो है ये क्लियर करने आया हूँ। सबसे पहले मैं तुम्हें ये बोलना चाहूँगा, ये दिक्कतें सिर्फ तुम्हारे साथ नहीं है, 99% स्टूडेंट के साथ ये दिक्कतें आ रही हैं। खासकर मैं बीकॉम की बात कर रहा हूँ, अदर कोर्सेज की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। उन लोगों के आंसर की उन्हें दिख रहे हैं, लेकिन जो बीकॉम के छात्र हैं उन्हें आंसर की नहीं देखने को मिल रही। सो, अब तुम्हें करना क्या है, कुछ भी मत करो, जस्ट फिलहाल रिलैक्स करो। हो सकता है कुछ सर्वर ग्लिच हो, टेक्निकल ग्लिच हो, ठीक है, टेक्निकल दिक्कतें जो होती हैं उसकी वजह से आंसर की नहीं दिख रहा हो। तुम्हें करना क्या है, एक बार रात के 12 बजे के अराउंड या उसके बाद तुम चेक करना, क्योंकि हो सकता है उस टाइम सर्वर का लोड कम हो जाए, या फिर आज भर का वेट कर लो, कल सुबह स्टार्टिंग में तुम चेक कर लेना। इससे कुछ तुम्हारी ट्रेन नहीं छूट जाएगी। जस्ट फिलहाल रिलैक्स करो। जितना तुम लोग टेंशन ले रहे हो कि यार आंसर की आ गया हमारा नहीं खुल रहा, क्या तुम्हारा नहीं खुल रहा, मेरे व्हाट्सएप चैट भर चुके हैं, किसी का नहीं खुल रहा है आंसर की, ठीक है। तो फिलहाल तुम रिलैक्स करो। अगर खुलता है तो यार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, चेकआउट करते रहना। और देखो एक बात क्लियर कर दो, तुम्हारे जो भी मार्क्स आ रहे हैं तुम मेरे साथ खुल के शेयर कर सकते हो, तुम मेरे व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और एक और इंपॉर्टेंट बात जो कि तुम लोग हो सकता है कि गलती करो क्वेश्चन चैलेंज करने में, एक प्यारा सा छोटा सा सजेशन मेरी तरफ से ये है कि जब तुम क्वेश्चन चैलेंज करो उससे पहले अपने स्टूडेंट्स के साथ, स्टूडेंट्स बोल रहा हूँ, अपने दोस्तों के साथ डिस्कस कर लो, या फिर मेरे से डिस्कस कर लो। व्हाट्सएप ग्रुप्स तुम्हारे बने ही होंगे, अगर ग्रुप्स नहीं है तुम मेरे से वो डाउट्स पूछ सकते हो। अगर बने हुए हैं तो ग्रुप में डालो, ठीक है, वहाँ पे क्लियर करो, उसके बाद लास्ट में मेरे से कंफर्म कर लो। उसके बाद क्या करना, कुछ ग्रुप्स बना लो अपने दोस्त के कि यार तुम ये क्वेश्चन चैलेंज कर लो, मैं ये क्वेश्चन चैलेंज कर लेता हूँ। अगर दो चार क्वेश्चंस गलत निकलते हैं, ये मत करना तुम भी वही क्वेश्चन चैलेंज कर रहे हो, तुम्हारे दोस्त भी वही चैलेंज कर रहे हैं, तीसरे लोग भी वही चैलेंज कर रहे हैं, जस्ट वेस्टेज ऑफ मनी है यहाँ पे। तो तुम्हें करना क्या है, सिंपली ग्रुप में सबसे पहले जो भी क्वेश्चन तुम्हें लगे कि डाउट है उसमें डिस्कस करो, और एक्स्ट्रा क्लैरिटी के लिए गूगल पे चेकआउट करो, मेरे से पूछो। व्हाट्सएप नंबर तुम्हें यार यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इस पे तुम कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। और कैसे देखना है, क्या देखना है, यहाँ पे स्क्रीन पे मैं तुम्हें दिखा दे रहा हूँ। जैसे इस वेबसाइट पे आओगे, यहाँ पे तुम्हें display O M R challenge recorded response and answer key for the B H U U E T ये देखने को यार मिल रहा है। इस पे जाकर तुम देख सकते हो सिंपली, ठीक है। आगे प्रोसेस तुम्हें मालूम है कैसे क्या करना है, झूठ का मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं। सर अपने आंसर जरूर बताना, ठीक है। जो भी तुम्हारे मार्क्स आ रहे हों, जितने भी आ रहे हों बताना, उसके बेसिस पे मैं बताऊंगा कि तुम्हारी क्या पॉसिबिलिटी है, किस पे कैंपस में है। सो, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और हाँ, हैप्पी दिवाली।